हेलो बच्चों, let's read out the question first. A soft spiral spring hangs freely with its upper end fixed to rigid support. The lower end of the spring is immersed in a cup of mercury. The spring and the cup are connected to DC source as shown in the figure. So यहाँ पर आप देख सकते हैं एक फिक्स सपोर्ट के साथ एक कॉइल को कनेक्ट कर दिया गया है और इस कॉइल का जो ये एंड है, ठीक है, वो इस मरकरी के कप को क्या कर रहा है, जस्ट टच कर रहा है, उसके साथ कनेक्टेड नहीं है, वो जस्ट क्या कर सकता है, टच अप कर सकता है। और इसमें इस सर्किटरी को कंप्लीट कर दिया है by the means of battery and यहाँ पर एक स्विच लगा दिया है। So what will happen to the spring after the switch S is closed? जैसे ही हम स्विच को क्लोज करेंगे सो क्या हैपन होगा यहाँ पर, वो हमें यहाँ पर एक्सप्लेन करके बताना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम सोल्यूशन से। But before of it's let's talk about the key concept which we are going to use here for this question. So आप सभी ने बायोट सावर्ट लॉ तो पढ़ा ही होगा। So according to Biot Savart law क्या होता है, जब किसी फिलामेंट से हम करंट को पास करते हैं, लेट सपोज कि फिलामेंट हो गया, उसमें से मैंने करंट I को पास कर दिया, सो उसके अक्रॉस में एक मैग्नेटिक फील्ड का निर्माण होता है। किसका निर्माण होता है? मैग्नेटिक फील्ड। और इस मैग्नेटिक फील्ड के द्वारा कि उसके करीब के जो भी कंडक्टर होंगे उस पर वो क्या करता है, फोर्स एग्जर्ट करता है। अब यदि मान लो मैं इसके करीब में एक वायर ही है जिसमें से भी करंट फ्लो हो रहा है और दोनों में से फ्लो होने वाला करंट सेम डायरेक्शन में है, ठीक है, करंट क्या है, सेम डायरेक्शन में। सो इस कारण से ये एक दूसरे पर क्या लगाते हैं, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। क्या लगाएँगे, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगाएँगे। और यदि इनकी दिशा उल्टी हो गई सो फोर्स ऑफ रिपल्शन लगाएँगे। सो बस इसी सिंपल से कॉन्सेप्ट का यूज करके हम यहाँ पर देखिए सोल्यूशन देख लेते हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल जैसे ही मैंने स्विच को क्लोज किया, सो ये बैटरी इस पूरी सर्किटरी से क्या हो जाएँगी, कनेक्ट हो जाएँगी। यानी कि मैं सिंपली बोल सकता हूँ कि इसमें से करंट का प्रवाह होना शुरू हो जाएगा। सो बेसिकली क्या होगा, करंट इस तरीके से आएगा और इसमें से इस तरीके से क्या करने लगेगा, फ्लो करने लगेगा। करंट क्या करेगा, इसमें से इस तरीके से फ्लो करने लगेगा। और जैसे ही इसमें से करंट का फ्लो होगा, so according to Biot Savart law इसके अक्रॉस में क्या होगा, मैग्नेटिक फील्ड का निर्माण होगा। और जैसा कि यहाँ पर हम देख सकते हैं कि जो करंट की दिशा है पहले लूप में, सेकंड लूप में, थर्ड लूप में, फोर्थ लूप में, वो कैसी है, सेम डायरेक्शन में है। सो ये, ये लूप एक दूसरे पर क्या लगाएँगे, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगाएँगे। ये एक दूसरे पर क्या लगाएँगे, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। अब फोर्स ऑफ अट्रैक्शन के कारण से ये जो स्प्रिंग है वो क्या हो जाएँगी, कॉन्ट्रैक्ट हो जाएँगी। अब जैसी कॉन्ट्रैक्ट होंगी तो ये वाला जो लोअर पॉइंट है जो कि मरकरी से सिर्फ टच था, उसके साथ कनेक्टेड नहीं था, वो क्या हो जाएगा, ऊपर हो जाएगा। अब ये जैसे ही ऊपर हो गया सो ये जो कनेक्शन है वो बेसिकली टूट जाएगा ना, क्योंकि ये सिर्फ इसके साथ ऐसा टच था, ना कि उसके साथ कनेक्टेड था। सो जैसे ही ये स्प्रिंग ऊपर उठ जाएँगी सो सर्किट क्या हो जाएगा, ब्रेक हो जाएगा, ठीक है। सो स्प्रिंग से करंट का प्रवाह शुरू होना बंद हो जाएगा, उसमें से मैग्नेटिक फील्ड भी निर्माण नहीं होंगी, फोर्स भी नहीं लगेंगी। सो स्प्रिंग फिर से क्या हो जाएँगी, रिलैक्स हो जाएँगी। स्प्रिंग फिर से क्या हो जाएँगी, रिलैक्स हो जाएँगी। जैसी ही रिलैक्स हुई फिर मरकरी के साथ वो कांटेक्ट में आ जाएँगी, फिर सर्किट कंप्लीट हो जाएगा और फिर से ये जो फिनोमिना है वो क्या हो जाएगा, कंटिन्यू हो जाएगा। सो देखिए इस पूरे प्रोसेस में क्या हो रहा है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन हो रहा है, स्प्रिंग कॉन्ट्रैक्ट हो रही है, फिर कनेक्शन टूट रहा है, फिर से रिलैक्स हो रही है, फिर कॉन्टैक्ट होंगी, फिर रिलैक्स होंगी। इस तरीके से ये जो, अ, अ, सर्किट है वो क्या करेगा, फर्दर वर्क करता रहेगा। सो यहाँ पर हम आंसर क्या लिखेंगे, सो बेसिकली देखिए इसके लिए हम सिंपली कुछ इस तरीके से राइट डाउन कर सकते हैं कि when switch, when switch is closed, जैसे ही हम स्विच को क्लोज करते हैं, the current, the current in one turn of spring, in one turn of spring gives rises, gives rises to magnetic field, to magnetic field which attracts the neighboring turn, the neighboring turn. तो इसको हम नेक्स्ट पेज पर लिखते हैं। सो फर्दर फिर क्या होगा, जैसे वो नेबरिंग टर्न को अट्रैक्ट करता है, the spring contracts, the spring contracts. ठीक है, अब जैसी स्प्रिंग कॉन्ट्रैक्ट हुई सो प्रवाह रुक जाएगा, ठीक है, क्योंकि कनेक्शन टूट जाएगा। सो कनेक्शन टूट कैसे हो रहा है? That is the lower end rises up, ठीक है, लोअर एंड क्या करता है? राइज करता है up from, okay, rises from the mercury bulb, the mercury, the circuit is broken, the circuit is broken. Circuit क्या आ जाएगा? टूट जाएगा। अब जैसे सर्किट टूटा करंट का प्रवाह होगा क्या? नहीं। एंड स्प्रिंग एक्सपांड्स। सो इस करंट से स्प्रिंग में से करंट का प्रवाह रुक जाता है, मैग्नेटिक फील्ड निर्माण नहीं होती और स्प्रिंग फिर से क्या करती है? एक्सपांड कर जाती है। स्प्रिंग एक्सपांड्स। अब जैसे ही एक्सपांड करेंगी फिर से लोअर एंड जुड़ जाएगा मरकरी से। So here we will say lower end again get in touch with mercury. Mercury के साथ टच में आते ही सर्किट अगेन कंप्लीटेड। सर्किट क्या हो जाता है? फिर से, अ, कंप्लीट हो जाता है। और फिर से क्या होगा? प्रवाह, अ, करंट फ्लो शुरू होने, अ, फ्लो होने लगेगा। और जैसे ही करंट फ्लो होने लगेगा फिर से हमें सेम सिनारियो यहाँ पर देखने को मिल सकता है। सो इसको हम लिख देते हैं completed and, and entire process repeats itself, and entire process repeats itself. जो भी इंटायर प्रोसेस है वो अपने आप को रिपीट करता है। सो देखिए मैंने यहाँ पे आपको एक स्वीट सा आंसर भी दे दिया है। So this is what all about this question which we have solved by using the concept of Biot-Savart law. So this is the required solution. I hope you understood well. Best of luck. Thank you.